इलेक्शन कमीशन से करते हैं। वैसे तो हमें पता है कि election commission of India BJP का पार्ट बन गया है और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से हमें कोई उम्मीद भी नहीं है कि वो न्याय करेगी, क्योंकि एक तरफ पूरे देश की जनता ईवीएम को हटाकर बैलेट पेपर वापस लाने की बात कर रही है, लेकिन इलेक्शन कमीशन of India EVM से ही चुनाव कराने पे जिद पे अड़ा है। इससे ये तो बात स्पष्ट है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया एक इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी के रूप में खड़ा ना होकर बल्कि bjp का एक हिस्सा बन के खड़ा है। लेकिन फिर भी हम उनसे मांग करते हैं ताकि हमारी बात को हम साबित कर पाएँ कि ये bjp का हिस्सा बन गया है, ये इंडिपेंडेंटली काम नहीं कर रहा है, तो ये साबित भी हो जाएगा कि वो हमारी बात को मानता है या नहीं मानता। हम इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से ये मांग करते हैं कि वो ईडी को और सीबीआई को इस बात की जांच सौंप दे कि ये जो electrolbond किन किन बड़े उद्योगपतियों ने खरीदे और उन्होंने मैक्सिमम electrolbond वाला चंदा किस पार्टी को दिया, ताकि ये दूध का दूध पानी का पानी हो जाए कि electrolbond खरीदकर वो पैसे भारतीय जनता पार्टी को इसलिए दिए गए क्योंकि उनकी सरकार ने फिर उन्हें बड़े पूंजीपतियों को लाखों करोड़ का मुनाफा कमवाया। एक तरफ ताकि इससे जांच से पता लग जाए कि ये मॉनेटरी गेन प्राप्त करने के लिए उन सारे बड़े-बड़े पूंजीपतियों ने मैक्सिमम पैसा भारतीय जनता पार्टी को electrolbond चंदा खरीद के रूप में दिया और फिर सरकारी ठेके, सरकारी ठेके उस पैसे के बदले में प्राप्त किए और उससे भारत सरकार को, भारत की जनता को लाखों करोड़ का नुकसान हुआ। तो ये जो भारत की जनता को, भारत देश की संपत्ति को जो लाखों करोड़ का नुकसान किया गया है और चंद पूंजीपतियों को फायदा किया गया है, इस जांच से पता लग जाएगा कि सरकारी ठेके किस किस कंपनियों को दिए गए और वो कौन कौन सी कंपनी जिन्होंने चंदा दिया और चंदे के बदले में सरकारी ठेके लेकर लाखों करोड़ कमाए। इलेक्शन कमीशन उनकी जांच कराए, यह मांग करते हैं, और अगर वो नहीं कराते हैं तो ये माना जाएगा कि ये election commission of India BJP का पार्ट बन गया है। दूसरी मांग हम माननीय सर्वोच्च न्यायालय से करते हैं कि अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया इस काम को नहीं करता है तो माननीय सर्वोच्च न्यायालय तुरंत बैलेट पेपर वापस लाने का, ईवीएम को बैन करने का जजमेंट जल्दी से जल्दी जनता की मांग पे जल्दी से जल्दी करे और साथ ही साथ ईडी को, सीबीआई को जांच के लिए निर्देशित करे कि जिस काम को हम इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से जांच मांग रहे हैं वो नहीं कर रहा तो फिर डायरेक्ट suprim Cort जांच के लिए, election जांच के लिए ईडी को और साथ में सीबीआई।